छतरपुर जिले में अवैध शराब को पकड़ने और अवैध शराब विक्रय करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई करने में भले ही छतरपुर कोतवाली टीआई संजय वेदिया और उनकी टीम स्वयं से रुचि ना लेते हों, लेकिन यदि ठेकेदारों का इशारा हो तो शराब के मामलों में कार्रवाई की गति सराहनीय नजर आती है। विगत रोज एक ऐसा ही मामला सामने आया है जिसमें पुलिस ने शराब ठेकेदारों की मदद से फलों के बीच छिपाकर ले जाई जा रही पंद्रह पेटी अवैध शराब को पकड़ने में सफलता हासिल की है। सिटी कोतवाली पुलिस के मुताबिक विगत रोज मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई थी कि एक पिकअप गाड़ी में केले की क्रेटों के नीचे देशी शराब को गंज से छतरपुर की ओर लाया जा रहा है। इस सूचना पर पुलिस ने फोर लेन पर बरकोहा बाईपास के समीप एक पिकअप को पकड़ा, जिसमें से पंद्रह पेटी देशी शराब जब्त की गई। इस गाड़ी को गोलू राइन उर्फ परवेज तनय इस्लाम राइन निवासी सरानी दरवाजा के द्वारा चलाया जा रहा था। पुलिस ने इस मामले में आरोपी पर धारा चौंतीस दो के तहत प्रकरण दर्ज किया है। ये तो थी पुलिस की कहानी, लेकिन इस मामले में जो असल कहानी सामने आई है वो बहुत चौंकाने वाली है। अस्पताल में भर्ती गोलू राइन के सिर और आंख पर गंभीर चोट है। गोलू राइन ने बताया कि वह शराब की गाड़ी लेकर छतरपुर आ रहा था। बरकोहा के समीप एक बोलेरो ने उसे टक्कर मारी और फिर गाड़ी से उतारकर बुरी तरह पीटा। इतना पीटा कि उसका सिर लहूलुहान हो गया। पीटने के बाद ठेकेदार के गुर्गों ने ही पुलिस को बुलाया और इस आरोपी पर केस लगवा दिया। आरोपी गंभीर रूप से घायल हो गया था, इसलिए उसे अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा।
लेके आ रहे थे सर तो ये गाड़ी से आए, पहले दो गाड़ी आई टू व्हीलर फिर फोर व्हीलर आई। फिर फोर व्हीलर आई। उन लोगों ने सर हमें गाड़ी रोक के हमारी गाड़ी में डंडे मारे, निकाल के फिर हमें मारे। गाड़ी से थे वो, जानते थे। ये क्या बोलते, फोर व्हीलर थी, चार पहिया।
इस मामले में जब सिटी कोतवाली टीआई संजय वेदिया से पूछा गया कि अवैध शराब के मामले में तो आपने कार्रवाई की है, लेकिन अवैध शराब ढो रहे आरोपी के साथ की गई मारपीट के विरुद्ध कोई मुकदमा कायम क्यों नहीं किया, तो इस मामले में संजय वेदिया का कहना था कि वे मीडिया से बात करने के लिए अधिकृत नहीं हैं। बहरहाल अब इस मामले में छतरपुर पुलिस अधीक्षक सचिन शर्मा को पूरी जानकारी दी गई है और उन्होंने जानकारी लेकर कार्रवाई करने की बात कही है।